बीते साल की तरह इस साल भी रंगों के त्योहार होली की खुशियां कोविड 19 के प्रकोप के चलते जारी लॉकडाउन और धारा 144 की भेंट चढ़ गई। नतीजतन इसका साफ असर दिग्रस शहर में भी जगह-जगह पर होने वाले होलिका दहन के आयोजन और रंग पंचमी के उत्साह पर नजर आया। लोगों ने इकट्ठा आकर होलिका दहन तो किया, लेकिन इस आयोजन में बेहद कम लोगों की उपस्थिति से वो बात नहीं बनी जो लॉकडाउन के पहले हुआ करती थी। मालूम हो कि जिले भर में दिग्रस तहसील कोरोना मरीजों की बढ़त बनाए हुए है, जिस वजह से जिलाधिकारी द्वारा धारा 144 जारी किए जाने से लोगों में पसरा खौफ भी होली का मजा किरकिरा करने में एक वजह बना है। गौरतलब है कि बीते साल लोगों को उम्मीद थी कि वर्ष 2021 के आते ही कोरोना के प्रकोप से निजात मिलेगी, लेकिन ऐसा न हो सका। हालांकि एक तरफ वैक्सीन के आने से लोगों में दोबारा उम्मीद तो बढ़ गई, लेकिन आए दिन कोरोना मरीज बढ़ते आंकड़े चिंता की आग को हवा देने से बाज नहीं आ रहे। कोरोना संक्रमण की इस दूसरी पारी ने भी राष्ट्रीय तथा धार्मिक त्योहारों पर पानी फेर दिया है। रोजगारों पर भी इसका सीधा असर दिखने लगा है, जिससे जनता को आर्थिक तंगी से निजात मिलती नहीं दिख रही है। वहीं दूसरी ओर राज्य भर में कोरोना मरीजों की संख्या में आए दिन हो रहे रिकॉर्ड ब्रेक बढ़ोतरी के मद्देनजर राज्य सरकार ने दोबारा कड़े लॉकडाउन के संकेत दिए हैं, जिस वजह से आने वाला वक्त और क्या-क्या करतब दिखाता है, ये देखने वाली बात होगी। INBCN NEWS के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।